channel में आपका स्वागत है। आचार्य चाणक्य के आज दूसरे अध्याय के साथ कुछ उनके महत्वपूर्ण विचारों के साथ हम आपके सामने उपस्थित हैं। आइए सुनते हैं कि लक्ष्मी का वास कहाँ होता है। आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि जहाँ उस स्थान पे जहाँ मूर्ख व्यक्ति का सम्मान नहीं किया जाता, अर्थात उनकी बातों को उतना महत्व नहीं दिया जाता, जहाँ मूर्ख व्यक्तियों की पूजा नहीं होती, जहाँ अन्न आदि पर्याप्त मात्रा में मौजूद रहते हों और जिस परिवार में कलह नहीं होता, दंपति में अर्थात पति पत्नी में आपसी विवाद नहीं होता, पारिवारिक कलह नहीं होता, वहाँ पे धन, संपत्ति, ऐश्वर्य, शोभा, सुंदरता, आनंद हमेशा मौजूद रहता है, अर्थात वहाँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा होती है। आचार्य चाणक्य का कहने का तात्पर्य है कि वह स्थान जहाँ मूर्खों की बातों को महत्व नहीं दिया जाता है, कृषि या अन्य माध्यमों से उत्तम धन धान्य पर्याप्त मात्रा में मौजूद रहता हो, जहाँ पारिवारिक कलह नहीं होता है, वहाँ पे धन, आनंद, ऐश्वर्य और सुख संपत्ति अपने आप उपस्थित रहता है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य की इन बातों को निश्चित रूप से हमें ध्यान देना चाहिए। और दूसरी बात, आचार्य चाणक्य जी जीवन के सुखमय बनाने के लिए कहते हैं कि जहाँ पे प्रकृति द्वारा, प्राकृतिक कोप द्वारा अत्यधिक वृष्टि हो जाए अथवा सूखा पड़ जाए, युद्ध आदि उपद्रव हो जाए या किसी प्रकार की महामारी फैल जाने पर या किसी विरोधी या शत्रु द्वारा हमला कर देने पर, अकाल पड़ने पर, दुष्ट और नीच व्यक्तियों का संग होने पर यदि व्यक्ति उस स्थान से भाग जाता है तभी उसका कल्याण होता है। आचार्य चाणक्य का कहने का तात्पर्य है कि किन परिस्थितियों में हमें किन स्थानों का परित्याग कर देना चाहिए। जहाँ बहुत अधिक प्राकृतिक उपद्रव हो जाए, किसी बलवान शत्रु द्वारा आक्रमण कर दिया जाए या कोई महामारी फैल जाए या तो अनेक प्रकार के दुष्ट अगर किसी व्यक्ति को परेशान करने लगे तो उस व्यक्ति को उस स्थान का परित्याग कर देने पर ही उसका प्राण बच सकता है, उसकी जीवन रक्षा हो सकती है। आचार्य चाणक्य पुनः कहते हैं कि हमें अपने परिवार को किस प्रकार सुरक्षित रखना चाहिए। कहते हैं पाँच वर्ष तक का बालक लालन पालन के योग्य होता है, प्रेम और दुलार के योग्य होता है।
दस वर्ष तक उनको अनुशासन में रखा जाना चाहिए और जो ही बच्चा सोलह वर्ष का हो जाता है तो उसके समान मित्रवत व्यवहार करना चाहिए उसके साथ, तभी एक सुखमय पारिवारिक जीवन का आनंद प्राप्त किया जा सकता है। आचार्य चाणक्य का कहने का विचार है, पाँच वर्ष तक पुत्र के साथ प्यार के साथ रहना चाहिए, उनको प्यार देना चाहिए। दस वर्ष की अवस्था तक उनको अनुशासन में रखना चाहिए और जो ही पुत्र सोलह वर्ष का हो जाता है उसके साथ मित्र की भांति व्यवहार करना चाहिए। और एक श्लोक में आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि मूर्ख का त्याग कर देना, दोस्तों ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मूर्ख का त्याग कर देना चाहिए क्योंकि प्रत्यक्ष रूप से वह दो पैरों वाला एक प्रकार से पशु ही है। वह अपने अभद्र वाणी के द्वारा हमको ऐसे डसता है जैसे न दिखने वाला कांटा हमारे शरीर में चुभ जाता है। इस प्रकार दोस्तों ये थे आचार्य चाणक्य के आज के विचार। मैं समझता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।